Hello everyone welcome back. So आप सभी लोग गैस कर रहे होंगे कि पुरानी वाली स्टोरी मैंने कंटिन्यू क्यों नहीं की। तो गाइस यार वो स्टोरी मुझे ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं लगी एंड I think आप लोगों को भी नहीं लगी, तभी तो उस पर व्यूज़ अभी तक लटके पड़े हैं। तो चलो उस स्टोरी को छोड़कर हम नई स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो इस स्टोरी की शुरुआत ही काफ़ी इंटरेस्टिंग होती है। यह हमारा मेन लीड चांसोल सभी को और क्लास में बताता है कि गाइस you all know कि हमारी क्लास की टॉपर मिल नहीं रही है। I don't think कि वो कहाँ पर चली गई। सभी लोग सरप्राइज होते हैं। उसके बाद स्टोरी थोड़ी पास्ट में जाती है। यहाँ पर हम सभी स्टूडेंट को देखते हैं। school अभी अभी स्टार्ट हुआ था, ये सभी अब सीनियर बन चुके थे। यहाँ पर टीचर्स इन्हें डांट लगाते हैं कि अब तुम सभी लोग सीनियर बन गए हो तो पढ़ना लिखना स्टार्ट कर दो। वैसे भी कोरिया में स्टडिंग तो काफ़ी हार्ड है। यहाँ पर लोगों को बारह बारह बीस बीस घंटे पढ़ना पड़ता है। I don't think इतना कोई पढ़ पाता होगा। हमें की फीमेल लीड एंट्री मारती है तो यहाँ पर जीना की बेस्ट फ्रेंड यूरी उसे हाय बोलती है और कहती है कि जीना तुम काफ़ी जल्दी आ गई पर तुम थोड़ी सी लेट हो, because class पूरी फुल हो चुकी थी। एंड जीना को लग रहा था कि आज वो क्लास में सबसे फर्स्ट पे, पर उसे वहाँ पर जाकर पता चलता है कि नो बेटा तुम सबसे लेट हो। अगले दिन मॉक टेस्ट होता है तो उसके लिए सभी जोर शोर से पढ़ाई करने लगते हैं। यूरी सेल्फ स्टडी करके चली जाती है पर जीना फिर भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत करती रहती है। उसे लगता है कि नहीं यार उसे अपने लेवल के हिसाब से और भी ज़्यादा पढ़ना चाहिए। इसके बाद वो रात के एक बजे तक पढ़ती है। जब सुबह मॉक टेस्ट का रिजल्ट आता है तो उसे पता चलता है कि उसकी रैंक तो सबसे नीचे है। मतलब बेचारी ने इतनी मेहनत की है लेकिन उसके नंबर इतने नहीं आए। इस school में भी एक बुली ग्रुप है जिसकी हेड है सैरा, और जब जीना सैरा के बगल में खड़ी होती है तो वो क्वेश्चंस के आंसर बोल रही थी, तभी सैरा उसे ये कहकर चुप करा देती है कि तुम्हारे खुद के ग्रेड्स तो अच्छे नहीं आए और क्वेश्चन से हमारा क्वेश्चन पेपर मिलवा कर क्या हमें फेल करना चाहते हो। इसके बाद जीना चुप हो जाती है और उसे पता लगता है कि यार उसके तो काफ़ी क्वेश्चंस गलत हैं। इसके बाद क्या था, बेचारी को इतनी मेहनत करने के बाद भी डिसअपॉइंटमेंट ही मिलती है और जब वो सभी को देखती है तो उनके सिर पर उसे उन सभी की रैंक दिखाई दे रही थी। यहाँ पर यून बेन और यून दू क्लास के टॉपर रहते हैं तो वो उन दोनों की रैंक ही फर्स्ट थी और यूरी क्लास की सेकंड टॉपर है। तभी उसे लगता है कि यार उसके सारे फ्रेंड तो एकदम ओवर स्मार्ट हैं, फिर वो क्यों डम रह गई। सीने में आग तो लगी गई थी। जब school से बाहर निकलती है तो साथ में जो प्रोफेसर रहती हैं वो यहाँ पर हमारी जीना के पास आती हैं और कहती हैं कि तुम्हारी बड़ी बहन तो यार क्या पढ़ाई करती थी, वो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट थी, तभी तो उसकी रैंक इतनी अच्छी आई और उसे इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी मिल गई। एंड I think Korea में यूनिवर्सिटी लेना काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। इसके बाद वो जीना को खरी खोटी सुनाती हैं कि तुम्हारा मॉक टेस्ट कैसा गया। तभी जीना कहती है कि मेरा ठीक ही गया, नंबर भी काफ़ी ठीक ही आ गए। तभी वो कहती हैं कि समझ सकती हूँ तुम उतनी ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं हो बट तुम्हें ज़्यादा पढ़ना चाहिए। इसके बाद वो यहाँ से चली जाती है और इसके बाद वो सभी से डिनर के लिए पूछती है पर सभी काफ़ी ज़्यादा बिजी होते हैं। यूरी कहती है कि उसे अपने बॉयफ्रेंड से मिलने के लिए जाना है। यहाँ पर दो ही उनको अपनी मॉम से मिलने के लिए जाना था और बच्चे सिर्फ जीना और चांसोल। दरअसल ये दोनों चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं, बचपन से एक दूसरे के साथ ही रहते हैं तो इन दोनों को इनकी छोटी बड़ी बातें पता रहती हैं। चांसोल और जीना एक साथ डिनर करते हैं एंड जीना तो इतनी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो चुकी थी कि उसे चांसुल के सिर पर भी उसके ही ग्रेड्स दिखने लगे थे और वो सोच रही थी कि यार चांसुल तो इतना पढ़ता भी नहीं है, फिर भी उसकी ग्रेड मुझसे बस एक पीछे है, मतलब वो भी इतना ज़्यादा इंटेलिजेंट है जितनी कि मैं नहीं हूँ। अपने घर पर जाती है तो उसकी मॉम इसे ये कहकर दिलासा लगाने लगती हैं कि चलो छोड़ो, तुम तो वैसे भी इतनी ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं हो अपनी बहन की जैसी, तो इतना ज़्यादा स्ट्रेस मत लो। इसके बाद जीना को इस बात पर गुस्सा आ जाता है कि उसकी मॉम उसे ऐसा दिलासा क्यों दे रही हैं। तभी वो अपने मॉम से लड़ाई कर लेती है कि मॉम मैंने बहुत हार्ड तरीके से ट्राई किया था, मैं क्या करूं, मेरे ग्रेड्स कम रह गए। इसके बाद उसकी मॉम कहती है तो मैं भी तो वही कह रही हूँ। तभी जीना कहती है कि आपके बोलने का तरीका एकदम सही नहीं है, बेचारी जाकर कमरे में रोने लगती है। इसके बाद अपना टेक्स्टाग्राम खोलती है। आई डोंट थिंक ये टेक्स्टाग्राम शायद कोरिया में चलता होगा। इस पर वो अपनी नई नई पोस्ट डालती रहती है। आज का उसका थॉट रहता है कि I don't no matter how much I try, people only care about the result. मैं वो कितना भी ट्राई कर ले बट लोगों को बस रिजल्ट की ही चिंता रहती है एंड किस एंड बाकी चीज़ें किसी के लिए मैटर नहीं करती। और ये सभी चैनसोल पढ़ रहा होता है एंड बेचारा काफ़ी खुश होता है। तो यहाँ पर इसके दिल में जीना के लिए थोड़ी थोड़ी सी फीलिंग रहती है। आफ्टर दैट सभी क्लास में आ जाते हैं और यहाँ पर कहानी में थोड़ा ट्विस्ट आने वाला है। हमारे इस ड्रामे का सेकंड मेन लीड एंट्री मारता है। दरअसल वो एक दूसरे school से ट्रांसफ़र लेकर बीच सेमेस्टर में इस school में एंट्री लिया था। तो सभी सोच रहे थे कि यार ये यहाँ पर क्यों आया, और ह्यूमर तो ये भी फैल रही थी शायद इसने कोई चोरी चकारी की होगी, तभी उसे school से निकाल दिया गया। यहाँ पर हमारे मेन लीड की एंट्री होती है, इसका नाम है कांग वुक एंड देखते ही हैंडसम तो है ही हमारा मेन लीड, तो काफ़ी लड़कियां तो फ्लैट भी हो जाती हैं। यहाँ पर इसे देखकर यूरी का चेहरा नीला पीला पड़ जाता है। आई थिंक ये दोनों एक दूसरे को पहले से जानते हैं। यहाँ पर कांग वुक भी सिर्फ यूरी को ही देख रहा था एंड यूरी भी टकाटक उसे ही देखी जा रही थी। जीना भी इसे नोटिस करती है कि यार कुछ तो गड़बड़ है, बट नहीं सोचती, वो सोचती है कि चलो छोड़ो यार कुछ भी हो सकता है। बात यहीं ख़त्म नहीं होती, यूरी क्लास की सेकंड टॉपर है एंड हम देख ही सकते हैं वो कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। इसकी वजह से काफ़ी लड़कियों के साथ ग्रुप प्रोजेक्ट बनाना चाहती थी, बट जीना सभी से ये कह देती है कि नहीं यूरी उसके साथ ग्रुप प्रोजेक्ट बना रही है। यूरी कुछ भी नहीं कहती, वो कहती कि कोई बात नहीं, हम दोनों तो पार्टनर हैं ही। जब जीना वॉशरूम में होती है तो सैरा अपनी दोनों चमचियों से कह रही होती है कि, कि जीना यूरी से कुछ ज़्यादा ही चिपकती है, वो इतनी अच्छी लड़की है ही कि जीना तो किसी से भी चिपक जाती है। बाद वो जीना के बारे में काफ़ी उल्टा सीधा बोलती है एंड यूरी की तारीफ के पुल बांधे जाती है। सोचती है कि ये सिलसिला अभी से स्टार्ट नहीं हुआ, जब से वो यूरी की फ्रेंड बनी है तो उसे काफ़ी ऑकवर्ड सिचुएशन झेलनी पड़ गई है। कि जब यूरी ने क्लास में एंट्री मारी थी तो वो काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल थी एंड जीना उसकी जल्दी से फ्रेंड बन गई क्योंकि वो काफ़ी अच्छे से उससे बात करती थी एंड जल्दी ही यूरी ने उसे अपना फ्रेंडशिप बैंड भी बना दिया एंड दोनों काफ़ी अच्छे फ्रेंड भी बन गए। लेकिन इसके चक्कर में उसे इतनी ज़्यादा ऑकवर्ड सिचुएशन झेलनी पड़ी कि वो बस पता है क्या। तो ये बताती है कि कोई भी लड़के को अगर यूरी को प्रपोज करना होता है उसमें इतना कॉन्फिडेंस नहीं रहता कि वो जाकर सीधा यूरी को बोल सके, तो मुझे गिफ्ट पकड़ाने लगते हैं और कहते हैं कि प्लीज़ यार यूरी को दे देना।
अब इस पर बेचारी क्या करे, वो तो खुद एक सिंगल है, मतलब बेचारी सिंगल लड़की से दूसरे को पटवा रहे हैं, शर्म नहीं आती इन लोगों को। तो सिचुएशन अब थोड़ी चेंज होती है, जब यूरी क्लास से बाहर निकलती है तो एक लड़का उसे गिफ्ट देने के लिए होता है। तभी यूरी कहती है कि I am sorry, मैं गिफ्ट नहीं ले सकती। तभी वो लड़का कहता है कि एक्सक्यूज़ मी, मैंने आपको गिफ्ट नहीं दिया, क्या आप जीना को बुला देंगी, मुझे उसे गिफ्ट देना है। तभी जीना भी बाहर आ जाती है और कहती है कि एक मिनट, मैं सपना देख रही हूँ, तुम सच में मुझे गिफ्ट देने आए हो, मुझे, यूरी को नहीं ना। तभी वो कहता है कि हाँ यार, तुम ही तो इतनी ज़्यादा ब्यूटीफुल हो, मैं तुम्हें तो गिफ्ट दूंगा। ये डेट पर जाने के लिए पूछ लेता है। तभी सैरा वहाँ पर आती है, वो कहती है कि सच में इसने जीना को प्रपोज किया है, यूरी को नहीं, सच अ बैड चॉइस। इसके बाद वो इतना कहकर वहाँ से चली जाती है और जीना की खुशी का तो कोई ठिकाना नहीं रहता। वो उस लड़के के दिए हुए गिफ्ट को देख रही होती है, यूरी को वो गिफ्ट दिखाती है। तभी यूरी काफ़ी रूड तरीके से उसे कहती है तो तुम इस गिफ्ट का करोगे क्या, अब इस पर ज़्यादा ध्यान मत दो और पढ़ लो, बट ये मत सोचना कि यूरी उसके लिए रूड हो रही है बिकॉज उसे एक प्रपोजल मिल गया। इसकी सिचुएशन कुछ अलग ही है। तैयार होकर स्कूल पहुंचती है बिकॉज उसे एक नया प्रपोजल जो मिला है। तभी वो लड़का सुबह फिर से उसके लिए गिफ्ट लेकर आया था एंड इतना एक लड़की को खुश करने के लिए बहुत होता है यार, और वो लड़की जो सालों से सिंगल है। दरअसल पूरा मैटर ये रहता है कि उस लड़के ने कई दिनों पहले यूरी को प्रपोज मारा था बट ही रिजेक्टेड। तो उसने सोचा कि बदला लेना है तो यूरी को छोड़ो, यूरी की फ्रेंड पर ट्राई करो, वो उसे डम करेगा एंड यूरी को भी बुरा लगेगा। इसके बाद ये सभी चांसो सुन लेता है। इसके बाद वो यूरी को इस बात को लेकर कन्फ्रंट करता है। तभी यूरी कहती है तुम समझते क्या हो, जीना से मना नहीं किया है, पर जीना ही इतनी पागल है कि वो किसी सिचुएशन को समझ ही नहीं रही है, उससे ये सब बताकर दुखी नहीं करना चाहती थी, दैट्स अ मैटर। इसके बाद चांसुल को लगता है कि यूरी से कुछ कहना बेकार है बिकॉज उसने तो कुछ किया ही नहीं है। फिर वो दोनों डिसाइड करते हैं कि उन्हें ये जीना को बता देना चाहिए क्योंकि वो पागल कुछ ज़्यादा एक्साइटेड हुई फिर रही है। दोनों जा ही रहे होते हैं, इतने में सरप्राइजिंगली जीना ने सारी बातें सुन ली थी। इसके बाद वो उस लड़के को बात करने के लिए बुलाती है और उससे कहती है तुम समझते क्या हो खुद को, क्या तुम किसी की भी फीलिंग्स के साथ खेल सकते हो, बट ये तुम्हारा राइट नहीं है, तो आज से मैं तुमसे ब्रेकअप करती हूँ। इसके साथ साथ वो उस लड़के को भरे कैंटीन के सामने डंप कर देती है। वो कहती है कि मैं तुम्हें लाइक नहीं करती एंड जस्ट ब्रेकअप। इसके बाद क्या था, इन सब सिचुएशन के बाद स्कूल में काफ़ी ज़्यादा ह्यूमर फैल जाती है और सैरा तो इतना कुछ कह देती है कि जीना तो मैन ईटर है, मतलब लड़के निकलने वाली औरत है। इसके बाद क्या था, जीना को इस पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और वो टेक्स्टाग्राम पे फिर से अपने थॉट्स शेयर करने लगती है। एक लड़का उसके थॉट्स को काफ़ी ज़्यादा डीपली फील कर रहा था। दरअसल ये कोई और नहीं है बल्कि दो ही उन्हें, इन दोनों को पता नहीं रहता कि टेक्स्टाग्राम पे पोस्ट कौन डालता है। न जीना को भी पता नहीं रहता कि दोयुन उसकी पोस्ट इतनी ज़्यादा लाइक करता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि दोयुन की मॉम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, वो बस उस पर इतना ज़्यादा प्रेशर डालती हैं कि पढ़ो पढ़ो एंड जस्ट पढ़ते ही रहो, पढ़ने के अलावा तुम्हें कुछ नहीं करना बेटा, बस पढ़ना ही है। और कांगवुक की बात करें तो यूरी कांगवुक से बात करने के लिए जाती है, तभी उसे कहती है कि तुमने यहाँ पर ट्रांसफ़र क्यों लिया, तुम्हारे वजह से पहले काफ़ी गड़बड़ हो ही पड़ी है, बट प्लीज़ मुझसे दूर रहना। यहाँ पर कांगवुक कहता है कि मुझे सच में नहीं पता था कि तुम इस स्कूल में हो, आई एम सॉरी, अगर पता होता तो मैं इस स्कूल में कभी नहीं आता।
इसके बाद स्टोरी में पास्ट में दिखाई जाती है जब यूरी अपने पुराने school में थी तो उसकी बेस्ट फ्रेंड कांगवुक को काफ़ी ज़्यादा पसंद करती थी, मतलब इट मीन्स बहुत ही ज़्यादा पसंद करती थी एंड वो नहीं चाहती कि कांगवुक के आसपास कोई भी रहे। के बाद कांगवुक इंस्टाग्राम पे उसे फॉलो रिक्वेस्ट भेजता है यूरी को, ना कि उसकी फ्रेंड को। इसके बाद यूरी की एक और फ्रेंड इस, इस फॉलो रिक्वेस्ट को देख लेती है एंड यूरी को बिना बताए उसे एक्सेप्ट भी कर देती है और वो कहती है कि कांगवुक काफ़ी ज़्यादा हैंडसम है ना, तो वो यूरी कहती है कि हाँ हैंडसम तो है बट बेचारी ऐसा कुछ सोचती भी नहीं है। यहाँ पर वो लड़की उसे फॉलो बैक भी कर देती है। इसके बाद क्या था, वो बातें बनाकर यूरी की बेस्ट फ्रेंड को भड़का देती है कि तुम्हें पता भी नहीं है कि यूरी तुम्हारे पीठ पीछे क्या कर रही है। उसने कांगवुक की फॉलो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली है, इन दोनों की रात में चैटिंग भी हुई है। इसके बाद क्या था, यूरी की फ्रेंड कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थी एंड वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हुई पड़ी थी जब यूरी उससे बात करने की कोशिश करती है बट शी रिजेक्टेड। वो कहती है कि तुम दूर रहो, तुम बेस्ट फ्रेंड के नाम पे कलंक हो। एक तो एक तुम्हें पता था कि मैं कांगवुक को कितना ज़्यादा पसंद करती हूँ बट ये बात तो तुम्हें मैटर करती ही नहीं है, राइट। यहाँ पर यूरी कहती है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है एंड ये सब मिसअंडरस्टैंडिंग है, तुम समझो तो। इसके बाद वो कुछ भी नहीं सुनती एंड अगले ही पल वो उसे बुली करने लगती है, इतना ज़्यादा बुली कि बेचारी यूरी का उस school में रहना ही मुश्किल हो गया था। वो दोनों लड़कियां मिलकर उसकी कॉपी तक फाड़ डालती हैं और बेचारी यूरी तो ये सब सहन नहीं कर पा रही थी, उससे इतना ज़्यादा बुरा फील होता है। उन दोनों से बात करने की कोशिश करती है बट वो दोनों रिफ्यूज़ कर देती हैं। इसके बाद क्या था, यूरी उस school में दो पल भी नहीं बिता सकती। वो अपनी मॉम से कहती है कि मॉम प्लीज़ school चेंज कर लो। इसके बाद उसकी मॉम इसकी बुरी हालत देखकर उसका सारा school चेंज कर देती हैं एंड इसी के साथ यूरी ये सभी बातें सोच ही रही होती है। ये पार्ट यहीं पे ख़त्म होता है, तो देखते हैं आगे कांगवुक और यूरी की स्टोरी में क्या होने वाला है। So please subscribe my channel also hit the bell icon ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें एंड हो सके तो यार इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना। एंड मेरी आवाज़ आजकल थोड़ी ख़राब रह रही है बिकॉज मुझे कोल्ड भी है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तक के लिए बाय बाय।